राजस्थान की सियासत में पाँच साल बाद फिर नकारा, निकम्मा, गद्दार जैसे शब्दों की गूंज सुनाई दी है, जिनका इस्तेमाल इस बार भी पूर्व सीएम Ashok Gehlot ने किया है। कांग्रेस नेता के इस बयान पर अब राजनीति शुरू हो गई है। भारतीय जनता पार्टी के नेता गहलोत के इस बयान को Sachin Pilot से जोड़कर कांग्रेस को निशाने पर ले रहे हैं और प्रदेश में हुए कुर्सी के खेल की याद दिला रहे हैं। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल बीजेपी के नेता Rajendra Rathore ने एक्स पर गहलोत के बयान वाला वीडियो शेयर करते हुए लिखा, कहीं पर निगाहें कहीं पर निशाना। Ashok Gehlot साहब, आप जिन नेताओं के खिलाफ लगातार बयानबाजी कर रहे हैं वो कभी कांग्रेस पार्टी के सबसे ज्यादा आपके ही करीब हुआ करते थे। तत्समय उनकी पॉलिटिकल परफॉर्मेंस भी आपको खूब भाती थी। अब आप कांग्रेस की देश विरोधी विचारधारा को त्याग कर देश हित में भाजपा में शामिल होने वाले नेताओं के लिए अपनी डिक्शनरी से नकारा, निकम्मा, गद्दार, पीठ में छुरा घोंपने वाला जैसे शब्दों का उपयोग कर रहे हैं। पूर्व में पीसीसी के पूर्व अध्यक्ष और कांग्रेस सरकार में उप मुख्यमंत्री को भी आपने इन्हीं शब्दों से अलंकृत किया था, जिसका ही नतीजा रहा कि कांग्रेस सरकार पांच साल सत्ता में रहने के दौरान सिर्फ किस्सा कुर्सी के खेल में लगी रही। मैं फिर दोहरा रहा हूं, सबसे बड़ा नॉन परफॉर्मिंग एसेट और लायबिलिटी कांग्रेस की युवराज ही है, जिस पर चार जून को चुनाव परिणाम के बाद मोहर भी लग जाएगी। दरअसल गहलोत ने यह बयान तब दिया था जब मुस्लिम आरक्षण को लेकर सियासत पर गहलोत अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे। इस दौरान पत्रकारों ने कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हुए नेताओं पर उनका पक्ष जानना चाहा। इस पर गहलोत ने कहा, उनके बारे में तो कमेंट मुझसे मत कराओ, वो अवसरवादी नेता थे, अब उन्हें नॉन परफॉर्मिंग कह दो, निकम्मा कह दो, नकारा कह दो, गद्दार कह दो, ये तमाम शब्द भाई बहन हैं, इनका इस्तेमाल इन्हीं के लिए होता है जो गद्दारी करता है। वो गद्दार हैं, डिक्शनरी में तो यही सत्य है। उन्होंने अच्छा नहीं किया, पांच साल उन सभी ने राज किया, लेकिन जब संकट आया तो चले गए छोड़कर। ये वक्त अभी काम करने का है, नेता उससे बनाता है। मैं आपके सामने खड़ा हूँ। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।